Hello friends, Make Money Trading Academy में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, price action लर्निंग के एक नए एपिसोड में आप सबका स्वागत है। दोस्तों दोस्तों हम लोग आज जो कवर करने वाले टॉपिक वो है chart pattern के ऊपर। अब ये chart pattern जो प्रो ट्रेडर होंगे उनको लगेगा ये तो बहुत बेसिक है, तो मैं आप सब लोगों से ये बात बता दूं, ये बेसिक समझने के चक्कर में हम कई बार इंपॉर्टेंट चीज़ें हम छोड़कर आगे निकल जाते हैं और फिर हम ड्यूरिंग मार्केट आवर स्ट्रगल करते हैं। तो ये एक इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इतना इंपॉर्टेंट चैप्टर मैं कवर करने वाला हूं price action को लेके। इस वीडियो के अंत तक आप बने रहिए। मैं आपको अश्योर करता हूं, प्रॉमिस करता हूं कि जो, जो चीज़ें मैं बताने वाला हूं, जो बारीकियां मैं बताने वाला हूं, आज तक ना आपने किसी बुक में पढ़ी होगी और ना किसी भी वीडियो में देखा हुआ है। इस बातों को फिर से सुन लीजिए दोस्तों, मैं बता रहा हूं, ना आज तक आपने किसी वीडियो में देखा होगा यूट्यूब में और ना किसी बुक में पढ़ा होगा। मैं क्यों कह रहा हूं इस वीडियो के अंत में बताऊंगा और बहुत इंपॉर्टेंट बात है और मैं आप लोगों से कुछ डिमांड भी करूंगा, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए, फिर जरा बताइएगा कि मैं क्या सही कह रहा था या गलत, ठीक है। तो आइए चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहली बात तो ये जरा हम लोग समझ लेते हैं दोस्तों कि जब मार्केट में जितने भी ट्रेडर हैं, जितने भी ट्रेडर हैं उनका मोटिव क्या है अल्टीमेटली। मैं थोड़ा सा थोड़ा सा मैं समझा देता हूं, उसके बाद आता हूं चार्ट पे। हम जितने भी ट्रेडर हैं मार्केट में, वो हम आ रहे हैं मार्केट में तो बेसिकली या तो हम ट्रेड करने आ रहे हैं दोस्तों, या तो हम ट्रेड करने आ रहे हैं, या तो हम इन्वेस्ट करने आ रहे हैं, है ना, या तो हम इन्वेस्ट करने आ रहे हैं। दोनों का मोटिव एक ही है दोस्तों, पैसा बनाना, to earn the money from the market, right. हम यहाँ मार्केट से अर्न करने आ रहे हैं, या तो हम चाहते हैं ट्रेड करके, हम जो मार्केट का फ्लक्चुएशन है कि ड्यूरिंग इंट्राडे हो, चाहे स्विंग ट्रेडिंग हो, चाहे स्कैल्पिंग करके, हम चाहते हैं कि थोड़े वक्त में हम प्रॉफिट करके हम निकल जाएं, या तो वो हमारी मतलब अर्निंग का एक सोर्स, सोर्स हो सकता है, या तो आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं कि आज आप एक ट्रेड ले रहे हैं या एक सॉरी एक इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, एक किसी स्टॉक में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, उसे आप एक लंबे समय तक के लिए होल्ड करते हैं और उसके बाद जब आपको लगता है कि स्टॉक में अच्छा एप्रिसिएशन हो चुका है, स्टॉक का वैल्यू बढ़ा है, तो आप उसे सेल करके प्रॉफिट बुक करते हैं, जिसे हम लोग लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कहते हैं। तो अल्टीमेटली चाहे आप ट्रेड करें चाहे इन्वेस्टमेंट करें, दोनों का मोटिव एक ही है, मार्केट से अर्न करना, राइट। तो अब जरा सोच लीजिए कि जो ट्रेडर है, खास करके मैं जब टेक्निकल एनालिस्ट की बात कर रहा हूं, मैं फंडामेंटल एनालिस्ट की बात नहीं कर रहा हूं, जो टेक्निकल एनालिस्ट हैं वो जब मार्केट में आते हैं दोस्तों, तो आप जब भी ट्रेड करना चाहते हैं तो आपके पास कुछ तो एक पैरामीटर होना चाहिए, कैसे आप बाई सेल करते हैं, कुछ तो पैरामीटर होना चाहिए ना। आप ये जो प्राइस है आप देख पा रहे हैं, ये प्राइस एक टेक्निकल एनालिस्ट इसी प्राइस को रीड करता है और इस प्राइस की रीडिंग के बाद वो ट्रेड करता है चाहे इन्वेस्ट करता है, क्लियर। या तो वो इसी price action को देखकर, इसी प्राइस को देखकर वो ट्रेड करता है या इन्वेस्ट करता है। जो फंडामेंटल एनालिस्ट होते हैं वो कंपनी के फाइनेंशियल्स को पढ़ते हैं, जो सेंटिमेंटल, जो सेंटिमेंट एनालिसिस करते हैं वो मार्केट के सेंटिमेंट को वो स्टडी करते हैं, उसके बेसिस पे वो करते हैं। तो कुछ ना कुछ एक पैरामीटर्स होना चाहिए। तो अभी मैं बेसिक बात बता रहा हूं कि जो एक ट्रेडर मार्केट में आता है तो सीधी सी बात है वो लैपटॉप, मोबाइल या डेस्कटॉप किसी एक सिस्टम में बैठ के वो ट्रेड कर रहा है या इन्वेस्ट कर रहा है। तो जब आपने चार्ट ओपन कर लिया, मान के चलिए ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है दोस्तों, ये ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है, तो ट्रेडिंग व्यू का चार्ट क्या हो गया, एक ट्रेडिंग ऐप है, एक चार्टिंग ऐप है, राइट, एक चार्टिंग ऐप है।
तो यहाँ पर सबसे पहले तो आप चार्ट लगाते हैं। किसका चार्ट लगाते हैं? जिस भी आप इंस्ट्रूमेंट में ट्रेड करने वाले हैं, चाहे आप इंडेक्स में ट्रेड करने वाले हैं, इंडेक्स मतलब bank Nifty, Nifty, fin Nifty आपका हो गया मिड कैप निफ्टी, ठीक है। सो इन सब कंपनियों में, इन सब इंडेक्स में अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं तो उसका चार्ट लगाते हैं। या तो फिर आप किसी स्टॉक में ट्रेड करना चाहते हैं या इन्वेस्ट करना चाहते हैं, फॉर एग्जाम्पल रिलायंस, रिलायंस में आप ट्रेड करना चाहते हैं, टाटा स्टील में या एचडीएफसी बैंक, तो आप क्या करते हैं, यहाँ पर आप उसे सेलेक्ट करते हैं, ठीक है, उसे सेलेक्ट करते हैं तो जो भी इंस्ट्रूमेंट है वो आपका सेलेक्ट हो गया। तो पहले तो आपने क्या कर लिया दोस्तों, सबसे पहले आपने चार्ट लगा लिया, चार्ट पर आपने उस कंपनी या उस इंस्ट्रूमेंट या उस इंडेक्स का आपने चार्ट लगा लिया, तो आपकी शुरुआती जो चीजें हैं वो हो गई, मतलब चार्ट लगा लिया, कंपनी सेलेक्ट कर लिया। अब आती है बारी दोस्तों, आप तो सब कुछ जानते हैं, सब कुछ जानते हैं, लेकिन मार्केट में अगर इस प्राइस को रीड करना नहीं जानते हैं, प्राइस को रीड नहीं करना जानते हैं, तो कहां पे ट्रेड लेंगे, कहां इन्वेस्ट करेंगे? रैंडम कहीं पे भी हम बाई सेल करेंगे, और ऐसे ही लोग करते हैं दोस्तों मार्केट में, और एंड ऑफ द डे वो लॉस करके जाते हैं। तो ये जो वीडियो है इतना इंपॉर्टेंट वीडियो है, मैं आप सब लोगों को बता रहा हूं कि अंत तक बने रहिएगा, और मैं आपसे प्रॉमिस मैंने किया है कि मैं अंत में एक बात कहूंगा और डिमांड भी करूंगा, तो प्लीज आप लोग अंत तक बने रहिए और फिर आप समझिएगा कि मैंने क्यों कहा था। कि दोस्तों देखिए, चार्ट लग गया, प्राइस लग गया, सारी चीजें लग गई, अब मैं ट्रेड कहां लूंगा, ठीक है। तो कम से कम सबसे पहली हमारी जो रिक्वायरमेंट होती है ये समझना कि मार्केट में अगर इस तरह का चार्ट है और ये रेड एंड ग्रीन जो कैंडल है, ये कैंडल बेसिकली क्या है, ये कैंडल क्या है, प्राइस है। ये कैंडल क्या है दोस्तों, प्राइस है। तो प्राइस अब ये टाइम फ्रेम को रिप्रेजेंट करता है। यहाँ पे देख पा रहे हैं डी लिखा आ रहा है, डी मतलब time frame, daily time frame. ये कौन सा टाइम फ्रेम है, डेली, ठीक है, डेली टाइम फ्रेम है। तो डेली टाइम फ्रेम मतलब एक एक जो कैंडल है ये रिप्रेजेंट कर रहा है डेली को, मतलब एक जो कैंडल है सुबह से लेके शाम तक, मतलब 24 घंटे, 24 घंटे का मतलब सुबह नौ बज के पंद्रह मिनट से लेके साढ़े तीन बजे तक कितना मूव किया है, उस पूरे प्राइस के मूवमेंट का ये बताता है, ये रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है, कि मार्केट यहां पर क्लोज हुआ है, यहां ओपन हुआ है, यहां तक लो बनाया था, यही हाई बनाया था, क्लियर। तो एक एक कैंडल बताता है कि मार्केट की ओपनिंग कहां है, मार्केट का लो कहां है, मार्केट की क्लोजिंग कहां है, मार्केट का हाई कहां है, वो बताता है। अब डिपेंड करता है कि आप कौन से टाइम फ्रेम में आप ट्रेड करने जा रहे हैं। आप अगर दोस्तों लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो सीधी सी बात है आपका टाइम फ्रेम जो होगा दोस्तों वो मंथली टाइम फ्रेम होता है, ठीक है। अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करने वाले हैं तो आपका जो व्यू बनता है वो हमेशा वीकली टाइम फ्रेम पे बनता है। आप क्या करते हैं, आप डेली टाइम फ्रेम पे सारे इंपॉर्टेंट लेवल्स मार्क करते हैं। आइदर आप डेली टाइम फ्रेम पे या तो फिर आप आवरली टाइम फ्रेम पे आप ट्रेड में एग्जीक्यूट करते हैं, ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं। ये होता है कब, जब हम स्विंग ट्रेडिंग वगैरह प्लान करते हैं। लेकिन, लेकिन अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो क्या मंथली चार्ट लगाने की जरूरत है? जब दोस्तों आपका व्यू आज का आज ही ट्रेड कंप्लीट करने का है, आप चाहते हैं एक घंटे, डेढ़ घंटे, पंद्रह मिनट, बीस मिनट में प्रॉफिट बुक करके निकल लें, तो आपको मंथली चार्ट लगाने की कोई जरूरत नहीं है, आपको वीकली चार्ट लगाने की कोई जरूरत नहीं है। तो जब आप इंट्राडे ट्रेडिंग करेंगे, ये मैं आप सब लोगों को बता रहा हूं, अगर आप लोग सब इंट्राडे ट्रेडिंग करने वाले हैं तो इंट्राडे ट्रेडिंग में सबसे बड़ा जो टाइम फ्रेम है वो है डेली का, सबसे बड़ा टाइम फ्रेम है डेली का।
इंट्राडे मतलब डेली, है ना? तो सेम डे का सबसे बड़ा टाइम फ्रेम है डेली। तो डेली चार्ट अगर आपने लगा लिया तो आपको एक व्यू मिल जाता है कि मार्केट कौन से ट्रेंड में है। बात समझ में आ गई दोस्तों? सबसे पहले हमने समझ लिया कि ये ट्रेंड कौन सा है। तो अगर आप देखें तो यहां से लेके प्राइस ऊपर की तरफ गया है, तो आपका एक व्यू क्या बन गया कि मार्केट अप ट्रेंड में है दोस्तों। अप ट्रेंड का मतलब कि मार्केट में सिर्फ बाइंग हो रही है। तो जब आपने व्यू बना लिया कि मार्केट अप ट्रेंड में है, मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है, तो अभी क्या करना है आपको, आपको कोशिश करना है कि आप सिर्फ बाई करेंगे, बाई करेंगे, ठीक है। लेकिन लेकिन अब आप समझ जाइए, ये तो मैंने आपको डेली टाइम फ्रेम पे दिखाया चार्ट, लेकिन इंट्राडे में जब आप ट्रेड करने वाले होंगे तो आपको लेटेस्ट डेली का जो कैंडल है वो देखना बहुत जरूरी है। डेली का कैंडल मतलब लास्ट कैंडल, लेटेस्ट कैंडल, वो देखना जरूरी है कि मार्केट ने क्या हरकत किया हुआ है पिछले दिन, पिछले दिन क्या किया हुआ है। तो पिछले दिन आप देख पा रहे हैं कि ये रेड कैंडल है, जो लास्ट डे है वो रेड कैंडल है। भले ही मार्केट यहां से दोस्तों अप ट्रेंड में आप देख पा रहे हैं, भले ही मार्केट अप ट्रेंड में है, हाँ, लेकिन आखिरी जो कैंडल है उसने रेड बनाया हुआ है। इसका मतलब पिछले दिन मार्केट में सेलिंग आई थी। तो आपको यह भी देखना है कि पिछले दिन मार्केट में अगर सेलिंग आई है तो अभी मैं क्या तुरंत सेल कर दूं या तुरंत बाई कर लूं, क्योंकि मार्केट अप ट्रेंड है तो क्या बाई कर लूं? नहीं, उसके पीछे कुछ स्टडी है। अब मैं वो समझाऊंगा कि कैसे जब ट्रेड लेते हैं तो किस तरह से आपको chart pattern जो होता है, जिसको मैं आज कवर करने वाला हूं, कि किस तरह से chart pattern आपकी बहुत मदद करता है, लेवल्स कैसे मदद करते हैं, ये सारा कुछ कवर करूंगा। तो आज का जो टॉपिक होने वाला है दोस्तों वो है chart pattern. तो अगर आपने ड्यूरिंग मार्केट आवर कोई चार्ट पहचान लिया तो आपको ट्रेड लेने में सहूलियत हो जाती है। जब आप ट्रेड लेते हैं, अगर आपने कोई चार्ट पहचान लिया कि हाँ ये इस तरह से एक chart pattern बन गया, ठीक है, ये chart pattern बन गया सिमेट्रिकल ट्रायंगल की प्राइस इस रेंज के अंदर है। अगर आपने पहचान लिया कि मार्केट इस तरह से है कि एक डिसेंडिंग ट्रायंगल है, अभी मैं सारी चीजें कवर करूंगा, तो आपको एक प्लान मिल जाता है किस तरह से प्लान करना है। अगर आपने देख लिया कि प्राइस इस तरह से है तो आपको प्लानिंग मिल जाती है कि आपको करना क्या है। लेकिन दोस्तों आप जितने लोगों ने बुक पढ़ा हुआ होगा या फिर यूट्यूब में कहीं पर भी अगर आपने वीडियो देखा होगा तो सबने सिर्फ chart pattern के बा-, बारे में बताया है कि इस तरह से अगर कभी फॉर्मेशन हो, इसे हम Head and shoulder pattern कहते हैं। एक लेफ्ट शोल्डर होता है, एक राइट शोल्डर होता है और ये हेड होता है। और जैसे ही ये ब्रेकडाउन हो जाए तो आपको सेल कर देना है, है ना। ये आपने सबने पढ़ा होगा। लेकिन क्यों सेल कर देना है, इसके पीछे का कोई लॉजिक है, कोई रीजन है, कोई साइकोलॉजी है, क्यों सेल करूंगा मैं? चलिए मैं मान लेता हूं मैंने यहां सेल कर दिया। सेल तो बता दिया था कि जैसे ही ये नेक लाइन टूटेगा, सारे बुक में दिया है दोस्तों कि जैसे ही ये नेक लाइन टूटेगा आप सेल कर दो और ये आपका स्टॉप लॉस होगा। और अगर आप वन इस टू टू लेने वाले हैं तो यहां तक टारगेट है, आप वेट कीजिए। लेकिन लोगों को तो बता दिया गया है, लोगों ने पढ़ लिया है, वीडियो देख लिया है कि यहाँ सेल करना है, बट मार्केट अगर नीचे आया आप तो बहुत खुश होंगे। जैसे ही मार्केट ऊपर गया तो ये तो नहीं बताया गया कि मार्केट ऊपर जाएगा तो क्या करना है। हम पैनिक में आके हम यहाँ निकल जाते हैं। आपका स्टॉप लॉस यहाँ था दोस्तों, आपका टारगेट यहाँ था, आपका ट्रेड ठीक ठाक डायरेक्शन में जा रहा था, लेकिन जैसे ही मार्केट थोड़ा ऊपर गया अब क्या होता है, आप डर के मारे निकल जाते हैं, ठीक है। तो आपको बता ही नहीं गया, आपको लॉजिक ही नहीं पता, आपको price action नहीं पता, आपकी साइकोलॉजी पता ही नहीं है कि क्या करना है, मार्केट में बने रहना है या नहीं रहना है। तो अब मैं आपको आज सारे chart pattern को डिटेल में समझाऊंगा कि कैसे आपको एंट्री लेनी है, कब chart pattern किस तरह का बने, उसके बाद हमें ट्रेड ऊपर का लेना है या नीचे का, यानी कि सेल साइड का या बाई साइड का, वो सारी चीजें कवर करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को कंटिन्यू करते हैं।
तो सबसे पहली बात तो ये, आप लोग पेन और नोटबुक दोस्तों निकाल लें। जो जो बातें आपको इंपॉर्टेंट लगे प्लीज आप लोग नोट डाउन करना शुरू कर दीजिएगा, क्योंकि आप डेली जब ट्रेड करते हैं तो आपको ये सारी चीजें मदद करेंगी। तो आइए सबसे पहले हम लोग chart pattern में कवर करते हैं Head and shoulder pattern. ये आइए मैं दिखाता हूं आपको, ये सारे chart pattern है दोस्तों, Head and shoulder pattern. अभी जो मैंने आपको कवर किया, मैं गूगल का रेफरेंस ले रहा हूं, तो गूगल में देखिए ये सारे चार्ट आप देख पा रहे हैं, सारे चार्ट मैं इसी का एक ले लेता हूं रेफरेंस, ठीक है। मैं इसी को ओपन कर लेता हूं, जरा देख लीजिए, इस चार्ट को मैं खोल देता हूं। अभी आप देख पा रहे होंगे यहां पर इस तरह का प्राइस बना हुआ है कि मार्केट में एक लेफ्ट शोल्डर है, एक हेड बना हुआ है, देन एक राइट शोल्डर बना हुआ है, है ना। और इस तरह से जो जहां पर नेक, सॉरी ये जहां पर हेड एंड शोल्डर दोनों कनेक्ट हुआ है, इसे हम लोग कहते हैं नेक लाइन, ठीक है, इसे कहते हैं नेक लाइन। तो आइए मैं पहले चार्ट में समझाता हूं आपको, प्लेन ऐसे ऐसे मैं समझाता हूं, फेयर बाद में समझाएंगे। अभी जरा देखिए, इस तरह से आप सब लोगों ने पढ़ा होगा कि अगर एक लेफ्ट शोल्डर बना दोस्तों, एक हेड बना, एक राइट शोल्डर बना, ये नेक लाइन जैसे, इसे हम कहते हैं नेक लाइन, ठीक है। ये नेक लाइन जैसे ही टूटेगा हमें सेल करना है। बट क्यों सेल करना है और कहां पर ये बनेगा, उसके पीछे रीजन क्या है, मैं समझा देता हूं। दोस्तों हर वक्त ध्यान दीजिएगा कि जब मार्केट ऊपर की तरफ जाता है, ये हमेशा बेसिक जो है आप कभी मत भूलिएगा, ये स्टॉक मार्केट का बिल्कुल कह सकते हैं रूट है, आप बैकबोन कह सकते हैं, आप बिल्कुल कह सकते हैं ये कोर है। अगर मार्केट अप ट्रेंड में है दोस्तों तो मार्केट हमेशा एक पैटर्न को फॉलो करता है, ये higher high higher low higher high higher low, इस फॉर्मेशन के साथ ही जाएगा। इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है दोस्तों मार्केट के, के ऊपर जाने का। तो आप देख पा रहे हैं कि जब मार्केट यहां से सौ टका ऊपर गया था, बीस टका नीचे आया, देख पा रहे हैं सौ रुपया ऊपर गया, बीस रुपया ही लगभग नीचे आया, सौ रुपया ऊपर गया, बीस रुपया लगभग बीस रुपया तीस रुपया नीचे आया, फिर सौ रुपया ऊपर गया, बीस रुपया नीचे आया, सौ रुपया ऊपर गया, बीस रुपया। तो इस तरह से आप देख पा रहे हैं कि प्राइस ऊपर तो जा रहा है बड़ा और थोड़ा सा करेक्शन हो रहा है, थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आ रही है। इसका मतलब यहां से लेके यहां तक किसका स्ट्रेंथ ज्यादा है, ये कोई भी एक लेमैन भी बता देगा कि बायर्स का स्ट्रेंथ ज्यादा है, बायर्स ज्यादा है इसमें, है ना। लेकिन अब जरा ध्यान से समझिए, ये मार्केट सौ रुपया ऊपर गया, ये सौ रुपया ऊपर गया, सौ रुपया नीचे आ गया दोस्तों, सौ रुपया ऊपर गया, सौ रुपया नीचे आ गया, फिर मार्केट ऊपर जा रहा है। तो अभी आपको अलर्ट हो जाना चाहिए, एक स्विंग लो मिला, दो स्विंग लो मिला, आपकी ड्यूटी बनती है सबसे पहले एक सपोर्ट को मार्क करना, ठीक है, एक सपोर्ट को मार्क करना। अब आपको ये समझना होगा कि आप स्टॉक मार्केट में क्यों आए हैं दोस्तों, ट्रेड करने, इन्वेस्ट करने, पैसा कमाने। तो आप यहां से लेके यहां तक तो चुपचाप बैठे थे, तो आपकी ड्यूटी बन गई क्या कि सबसे पहले सपोर्ट और रेजिस्टेंस ढूंढ के निकालें, क्योंकि ट्रेड लेना है हमें, हमें बैठ के ये ड्राइंग थोड़ी देखनी है, है ना। तो अगर अब मुझे दिख गया कि मार्केट सेम लेवल के पास आ गया, तो आप सबसे पहले दो स्विंग लो मिला, आप मार्क कीजिए। क्यों? क्योंकि अब आपको एंट्री लेना है। तो जैसे ही यहां से प्राइस ऊपर की तरफ जाए, आपको समझ जाना चाहिए कि सौ रुपया प्राइस ऊपर गया, सौ रुपया नीचे, मतलब अब यहां पर सेलर भी एग्रेसिव हो गए हैं, ठीक है। यहाँ पर अगर सिर्फ बीस रुपया तीस रुपया मार्केट नीचे आता तो हम समझते कि अभी भी मार्केट में बायर स्ट्रांग है, लेकिन मार्केट में उतना ही प्रेशर से मार्केट नीचे आ जाए, इसका मतलब सेलर एग्रेसिव है। बट वेट करेंगे, जब तक प्रीवियस स्विंग लो नहीं टूटेगा तब तक हम सेल नहीं करते हैं दोस्तों, ये हमेशा याद रखिएगा। जब तक मार्केट ऊपर जा रहा है जाने दीजिए, जाने दीजिए, जब तक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर है जाने दीजिए। अभी देखिए ट्रेंड लाइन टूट गया, ये ट्रेंड लाइन टूट गया, कुछ लोग सेल कर देते हैं, बिल्कुल नहीं सेल करेंगे जब तक ये प्रीवियस स्विंग लो नहीं टूटेगा, आप नहीं सेल करेंगे, वेट कीजिए। अब इस जगह पर कौन बैठा है, इस जगह पर बायर बैठा था जो प्राइस को ऊपर ले गया। अगेन बायर यहाँ कोशिश करेगा प्राइस को ऊपर ले जाने का, ये प्राइस ऊपर जा रहा है, ये प्राइस ऊपर गया है ना। अभी जब प्राइस ऊपर जा रहा है तो आप वेट कीजिए कि इस हाई के ऊपर निकलेगा तो अगेन कंटिन्यू हो जाएगा सेम ट्रेंड, लेकिन मार्केट थोड़ा ऊपर गया, मार्केट यहाँ से बेंड होना शुरू हो गया। तो जैसे ही मार्केट यहाँ से बेंड होना शुरू हुआ तो आपको रीड करना है कि यहाँ से जब प्राइस ऊपर जा रहा था तो higher high higher low higher high higher low. अब जरा देखिए लोअर लो लोअर हाई, अब मार्केट नीचे जा रहा है। तो अभी जरा देख लीजिए कि कितना डिफरेंस है कि जब आप लोगों ने बुक पढ़ा था या फिर और वीडियो देखा था तो आपने क्या किया था, आप लोगों ने पढ़ा था कि जब ये Head and shoulder pattern का फॉर्मेशन हो जाए तो वेट करना है ये टूटने का, जैसे ही टूटेगा तब आपको सेल करना है। दोस्तों यही तो मिस्टेक हो जाता है, यही मिस्टेक होता है सभी के साथ कि हम मार्केट में पूरे चार्ट इस पैटर्न को पहचानने में लगे रहते हैं, जब ये पैटर्न बन जाता है तब हम ट्रेड प्लान करने जाते हैं, तब तक मार्केट ब्रेकडाउन कर दिया, अब ब्रेकडाउन करके नीचे आ गया, अब हमारी एंट्री बहुत लेट हो जाती है, हम बहुत लेट एंट्री करते हैं क्योंकि हमने पढ़ा है ये Head and shoulder pattern बनने के बाद ट्रेड लेना है। लेकिन आपको पहले कैसे मालूम पड़ेगा कि अब ये बनने वाला है, ट्रेड लेना है। तो अब जरा देखिए, जो पहले आप यहाँ ट्रेड लेने वाले थे, यहाँ ट्रेड लेने वाले थे, अब आपको यही मालूम पड़ गया कि अब हमें रेडी हो जाना है इसके लो टूटने का। क्यों? क्योंकि अब मार्केट में ये हायर हाई हायर लो बनाने के बाद हायर हाई नहीं बना पाया। तो जैसे ही ये लोअर हाई बना के प्राइस नीचे आए, आप यहाँ पर रेडी हो जाइए अपना जो भी, अगर आप ऑप्शंस बायर हैं या ऑप्शन सेलर हैं, जो भी करते हैं आप, या फिर आप इक्विटी में ट्रेड करते हैं, अगर आप ऑप्शंस बायर हैं, अगर आप ऑप्शंस बायर हैं तो आपको क्या करना है, आप पी इसका स्ट्राइक प्राइस समझ लीजिए 42,000 है, तो 42,000 का आप पीई अपने स्ट्राइक प्राइस में यहाँ वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिए कि जैसे ही प्राइस ये नीचे जाए, जैसे ही प्राइस ये नीचे जाए, इसके नीचे जाते तुरंत आप ये कीजिए, एग्जीक्यूट कीजिए तुरंत। तो आपका क्या हुआ, एंट्री बहुत प्रिसाइज, बहुत शार्प एंट्री हुई, बहुत एग्जैक्ट एंट्री हुई। अब आपका ये एंट्री हो गया, यहां पर स्टॉप लॉस हो गया, क्लियर, यहां पर स्टॉप लॉस हो गया। तो अब जरा देख रहे हैं आपका स्टॉप लॉस मिल गया, तो टारगेट आपका वन टू टू के आसपास यहां होगा। प्राइस नीचे आया, आपने एंट्री ले लिया, प्राइस नीचे आ गया। अब प्राइस नीचे आया, आप खुश हैं, मार्केट ऊपर गया, आप डर जाते हैं, आप भाग जाते हैं, लेकिन अब आप नहीं भागेंगे। प्राइस ने क्या बनाया, lower low lower high, price नीचे आया लोअर लो, तो मार्केट दोस्तों जब नीचे जाता है तो लोअर लो लोअर हाई के फॉर्मेशन में जाता है ना, ऐसे ही जाता है। तो जरा बताइए ये क्या गलत है, अभी लोअर लो लोअर हाई बनाया है, है ना, लोअर हाई बनाया है, तो बने रहिए, डरिए मत, ये पुल बैक हो रहा है, एक प्रॉफिट बुकिंग हो रही है, फिर मार्केट नीचे आएगा दोस्तों, मार्केट नीचे आएगा। तो इस तरह से क्या होगा कि आप पैनिक में नहीं आएंगे, आप ट्रेड में बने रहेंगे। तो जरा देखिए ये मार्केट नीचे से ऊपर गया, टॉप में ये पैटर्न बना जिसे हम कहते हैं Head and shoulder pattern. तो क्यों सेल किया जाता है Head and shoulder pattern के बाद। उम्मीद करता हूं अब आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों सेल किया जाता है, क्योंकि अब ये अप ट्रेंड में प्राइस जब ऊपर जा रहा था, इस जगह पर क्या हुआ, प्राइस इस स्विंग लो को तोड़ दिया। जैसे स्विंग लो तोड़ा और ये लोअर हाई बना के तोड़ा, लोअर लो लोअर हाई बना के तोड़ा, तो आपको समझ जाना चाहिए कि अब ये ट्रेंड रिवर्स हो सकता है, जिसे हम लोग रिवर्सल पैटर्न भी कहते हैं। तो उम्मीद करता हूं ये आपको समझ में आ गया होगा कि Head and shoulder pattern क्या है। आइए अब मैं दिखाता हूँ एक बार चार्ट में। ये Head and shoulder pattern है, ये जरा देखिए, ये सारे Head and shoulder pattern है। ऐसे ही आप लोगों को चार्ट में पहचानना पड़ेगा, कहीं पर भी देख लीजिए इस तरह से, ठीक है। इस तरह से देख रहे हैं, मार्केट ऊपर गया, मार्केट नीचे आया, मार्केट ऊपर गया, मार्केट नीचे आया। तो यहाँ देख रहे हैं सौ रुपया अगर मार्केट ऊपर गया तो दस रुपया बीस रुपया नीचे आया, सौ रुपया अगर ऊपर गया मार्केट तो दस रुपया बीस रुपया नीचे आया। मतलब बायर ज्यादा ऊपर ले जा रहे हैं, सेलर थोड़ा नीचे ला रहे हैं, बायर ऊपर इतना ले जा रहे हैं, सेलर थोड़ा नीचे ला रहे हैं। बट यहाँ पर बायर जितना ऊपर लेके गए लगभग लगभग सेलर उतना ही नीचे लेकर आ गए। अब आपको वेट करना है, ये स्विंग लो नहीं टूटना चाहिए। ये स्विंग लो अगर टूटा तो फिर आपको बेरिश हो जाना चाहिए, सेल करना है। तो जैसे ही ये प्राइस ऊपर जा रहा है तो यहाँ पर एक स्विंग लो मिल गया, आपकी ड्यूटी है तुरंत आप एक सपोर्ट मार्क कीजिए। तो आपको क्या मिल गया, सपोर्ट मिल गया, मतलब डिमांड जोन मिल गया। अब जैसे ही प्राइस ऊपर जा रहा है, जैसे ही प्राइस ऊपर जा रहा है, वेट कीजिए, इसके ऊपर निकलेगा तो मार्केट बुलिश है कि मार्केट सेम इसमें ट्रेंड में कंटिन्यू हो जाएगा। लेकिन मार्केट ये लोअर हाई बना के अब जैसे ही टर्न करेगा, आप इस लेवल पे मार्क कीजिए अपना लेवल, यहाँ मार्क कीजिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि अब जैसे ही ये स्विंग लो टूटेगा, ये नेकलाइन टूटेगा, ये स्विंग लो टूटेगा, आपको सेल करना है, यहाँ स्टॉप लॉस होगा और वन टू का टारगेट होगा। देखिए मार्केट नीचे आ गया, मार्केट नीचे आ गया दोस्तों, ये जरा देखिए, ये देख रहे हैं left shoulder, left shoulder head, right shoulder नीचे। तो राइट शोल्डर जो बन रहा है आप देख रहे हैं lower low lower high breakdown, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको एज पर price action समझ में आ गया होगा कि Head and shoulder बनने से पहले कैसे आपको मार्क कर लेना है, उसके बाद एग्जीक्यूट कब करना है। मार्केट ऊपर जा रहा है, higher high higher low higher high higher low higher high higher low. अब जरा देखिए हायर हाई सेम लो है दोस्तों, अब इस बार हायर हाई हायर लो नहीं बना, सेम लो। तो जैसे ही एक स्विंग लो मिला, दो स्विंग लो मिला, आप यहाँ पे मार्क कीजिए, जिसे आप लोगों ने पढ़ा है किताबों में नेक लाइन। क्या करूंगा नेक लाइन का, जैसे ही नेक लाइन टूटेगा हमें सेल करना है। तो जैसे ही प्राइस ऊपर गया, अब ये प्राइस इसके ऊपर नहीं जा पा रहा है। एवरी टाइम देख रहे हैं प्राइस इसके ऊपर निकल रहा था, लेकिन इस बार प्राइस क्या इसके ऊपर निकला नहीं, लोअर हाई बनाया। तो जैसे ही स्विंग लो टूटेगा आप यहाँ सेल करो, यहाँ आप स्टॉप लॉस लगाइए, मार्केट आएगा नीचे, और ये ट्रेंड रिवर्सल पैटर्न है। तो यहाँ इसे कहते हैं Head and shoulder pattern. अब समझ में आ गया Head and shoulder pattern किस तरह से ट्रेड करते हैं। चलिए अब सेकंड हम लोग समझते हैं inverted head and shoulder pattern. ये जरा देखिए, अब inverted head and shoulder pattern है, ये कब बनेगा, ये कब बनेगा तो जरा समझिए। मार्केट अगर दोस्तों टॉप से अगर नीचे की तरफ आ रहा है, ये लोअर लो लोअर हाई, जब भी मार्केट डाउन ट्रेंड में रहेगा तो ऐसे ही आएगा, lower low lower high lower low lower high lower low lower high, ऐसे ही दोस्तों मार्केट नीचे आता है, ठीक है। तो जरा देखिए जितना सेलिंग प्रेशर था यहाँ पे कि मार्केट अगर यहाँ हजार रुपए पे खुला, मार्केट यहाँ आया, ठीक है, यहाँ आ गया पांच सौ रुपए पे, वापस जरा देख रहे हैं, पांच सौ रुपया मार्केट नीचे आया, सौ रुपया मार्केट ऊपर गया, लगभग चार सौ रुपया मार्केट नीचे आया, सौ रुपया ऊपर गया, लगभग चार सौ रुपया नीचे मार्केट आया। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, आप इसको एग्जैक्ट फिगर मत पकड़ लीजिए। आप ये समझिए कि जो गिर रहा है वो बड़े नंबर पे गिर रहा है, और जो थोड़ी बाइंग हो रही है, जो मार्केट में थोड़ा सा ऊपर जा रहा है मूव, ये ऊपर मूव क्यों हो रहा है? मतलब बाइंग आ रही है, लोग प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, है ना, तो मार्केट में बाइंग आ रही है। फिर जैसे ही मार्केट नीचे आ रहा है, देखिए इतना नीचे लेकिन मार्केट इतना ही ऊपर गया, इसका मतलब है यहां से लेके यहां तक सेलर ज्यादा इस ट्रेंड में ज्यादा हावी है। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ सेलर का स्ट्रेंथ बहुत ज्यादा है। लेकिन अब जरा देखिए मार्केट ये लोअर लो बनाया लास्ट, अब प्राइस आ गया यहां तक, ठीक है, प्रीवियस स्विंग हाई तक पहुंच गया। तो जब तक दोस्तों ये ट्रेंड लाइन, इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करते हुए मार्केट जा रहा है नीचे, तब तक आपको ट्रेड में सेल करते रहना है, क्योंकि मार्केट डाउन साइड में है। तो जैसे ये मार्केट नीचे जा रहा है आप सेल करते जाइए, सेल करते जाइए। लेकिन जब ये ट्रेंड लाइन टूट जाए आप तुरंत बाई मत कीजिए, वेट कीजिए, जब तक स्विंग हाई नहीं टूटेगा हम बाई नहीं करेंगे दोस्तों। अप ट्रेंड में हमेशा ध्यान रखिएगा, जब तक स्विंग लो नहीं टूटता है तब तक हम सेल नहीं करते हैं, और डाउन ट्रेंड मार्केट में जब तक मार्केट में स्विंग हाई नहीं टूटता है तब तक हम बाई नहीं करते हैं। एकदम क्लियर रखिएगा, नहीं समझ में आए तो इस वीडियो को दो बार देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। तो अभी जरा देख लीजिए, मार्केट यहाँ आया, मार्केट यहाँ आया, मैं इसको ट्रेंड लाइन को फिलहाल हटा देता हूँ, फिलहाल इसे हटा देता हूँ। जरा देखिए मार्केट लोअर लो बनाया, सेम हाई बनाया, इस बार क्या लोअर हाई बनाया, जितना मार्केट नीचे लेकर आया था सेलर उतना ही बायर लेकर चले गए। तो अब आपको समझ जाना चाहिए कि यहां पर जबरदस्त बायर बैठे हैं, यहां पर बाइंग एक्टिविटी बहुत ज्यादा हुई है। बट वेट कीजिए, जब तक स्विंग हाई ना टूटे तब तक कुछ भी नहीं करना है। हो सकता है यहां से मार्केट नीचे आ जाए, ट्रेंड कंटिन्यू हो जाए, है ना। तो स्विंग हाई हमेशा इंपॉर्टेंट है, टूटना चाहिए। लेकिन अगर मार्केट, अगर मार्केट ऐसे आया, यहां पर हायर लो बनाया और अब यहां से प्राइस ऊपर जा रहा है, इसका मतलब क्या है कि अब इस लो को नहीं तोड़ा। एवरी टाइम देखिए मार्केट इस लो को तोड़ रहा था, इस लो को तोड़ रहा था, इस लो को तोड़ रहा था, इस लो को तोड़ रहा था। यहां पर क्या ये लो, ये प्राइस इस लो को तोड़ पाया? नहीं, इसने एक नया हाई बना दिया। तो lower high, sorry higher high, higher low बना दिया, देख रहे हैं हायर लो। तो जैसे ही ये बना के ऊपर की तरफ जाएगा, मैं इन, इन सबको रिमूव कर देता हूं, ठीक है, जितना चार्ट साफ रहेगा उतना आपको क्लैरिटी रहेगी। ये जरा देखिए, अब जैसे ही यहां पर मार्केट ये नेक लाइन, इसे हम नेक लाइन कहते हैं, जैसे ही ये नेक लाइन टूटेगा मतलब higher high higher low breakout, आपको यहां बाई करनी है, यहां पर आपको स्टॉप लॉस लगाना है, इसी का डबल आपका टारगेट होगा वन टू टू, और मार्केट ये ट्रेंड रिवर्स हो जाएगा। मतलब पहले मार्केट डाउन ट्रेंड में था, अब मार्केट अप ट्रेंड में है। तो जरा देखिए बॉटम में क्या बना, left shoulder, head, right shoulder. तो आप लोगों ने बुक में पढ़ा था कि जब ये ब्रेक करे तब बाई करना है। हाँ, तो जब मार्केट में आप यही पढ़े हैं और यही देखे हैं तो क्या होती है गलतियां? गलतियां होती हैं कि हम चार्ट पूरा बनने तक का वेट करते हैं। तो जब चार्ट बनता है और आप आइडेंटिफाई करते हैं, जब आप ट्रेड लेने वाले होते हैं तब तक मार्केट काफी आगे निकल चुका होता है और आप यहां कहीं बाई करते हैं, स्टॉप लॉस यहां लगाते हैं। इससे क्या होता है कि लेट एंट्री होने की वजह से आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। टारगेट आपने यहां प्लान किया वन इस टू टू के अकॉर्डिंगली, क्योंकि स्टॉप लॉस अगर ये है तो टारगेट इतना बड़ा होगा, मार्केट यहां तक गया और आप यहां बाई किए होते तो शायद यहां टारगेट अचीव हो जाता, लेकिन आपने इतना लेट बाई किया कि अब मार्केट यहां से नीचे आ रहा है और फंस गया आप।
है ना, स्टॉप लॉस हिट हो गया। तो राइट टाइम पर एंट्री लेना बहुत जरूरी है। तो उम्मीद करता हूं आपको inverted head and shoulder pattern समझ में आ गया, आ गया होगा एज पर price action क्यों हम लोग वहां ट्रेड लेते हैं। अभी आइए एक बार हम लोग देख लेते हैं head and inverted head and shoulder pattern बनता कैसे है। तो जरा देखिए, मैं इसी को दिखा लेता हूं। ये देख रहे हैं प्राइस नीचे आया, इतना सौ रुपया नीचे आया, बीस रुपया ऊपर, सौ रुपया नीचे गया, बीस रुपया ऊपर, सौ रुपया नीचे गया। अब जरा देखिए सौ रुपया ही ऊपर चला गया। तो इसका मतलब यहां से लेके यहां तक तो मार्केट में सेलर बहुत ही अग्रेसिव थे, लेकिन जब यहां तक आया सौ रुपया, मार्केट में सौ रुपया ऊपर बाइंग हो गई, इसका मतलब यहां पर बायर भी अग्रेसिव है। तो वेट कीजिए कि जब तक ये स्विंग लो ना टूटे तब तक हम क्या है कि कंटिन्यू ट्रेंड नहीं मानेंगे। अभी मार्केट आया ऐसे, मार्केट ऊपर गया, ब्रेकआउट कर दिया, इसका ब्रेकआउट कर दिया, तो अब हायर हाई हायर लो बन गया ना। तो दोस्तों अप ट्रेंड में हायर हाई हायर लो बनता है ना अप ट्रेंड में, तो जैसे ही हायर हाई हायर लो बना, ब्रेकआउट हुआ, आप बाई कीजिए, मार्केट ऊपर जाएगा। तो क्लियर है, ये inverted head and shoulder pattern है दोस्तों। तो चार्ट में आपको ऐसे ही आइडेंटिफाई करना है। जरा देखिए इस तरह से मार्केट जब नीचे आ रहा है तो lower low lower high, lower low lower high, lower low lower high, ये देखिए ऑलमोस्ट सेम हाई है। फिर मार्केट आया लोअर लो सेम हाई, तो आप देख पा रहे हैं एक स्विंग हाई मिला, दो स्विंग हाई मिला, तीन स्विंग हाई। आप आगे बढ़ाइए दोस्तों, आप आगे बढ़ाइए। तो अब जब मार्केट यहां नीचे आया, अभी आप देख पा रहे हैं हायर हाई हायर लो बन गया ना। जब हायर हाई हायर लो बन गया, इस लो के नीचे नहीं गया, इस लो के नीचे नहीं गया, तो वेट कीजिए। अब यहां पर आप अपना स्टॉप लॉस लगाइए। जब मार्केट ऐसे जा रहा है, यहां स्टॉप लॉस लगाइए, जैसे ही ये ब्रेकआउट करेगा आप बाई कीजिए, मार्केट ऊपर जाएगा दोस्तों। क्लियर है? ठीक है। तो ये inverted head and shoulder pattern था। अभी नेक्स्ट हम देखते हैं पोल एंड फ्लैग पैटर्न। ठीक है, अभी कई लोगों को पोल एंड फ्लैग समझ में नहीं आता, वो मार्केट में वेट करते हैं कि इतना खूबसूरत चार्ट बने तब जाके हम ट्रेड लेंगे। ठीक है, और जब तक क्या है चार्ट आप पहचानते हैं तब तक आप ट्रेड मिस कर जाते हैं। तो आपको समझना है ये पोल एंड फ्लैग है क्या। ये पोल एंड फ्लैग दोस्तों कुछ नहीं है, हायर हाई और हायर लो है। ठीक है, जरा देखिए मार्केट जब कभी जाता है तो इस तरह से क्या एक सीधी लाइन में जाता है क्या मार्केट? नहीं जाता है ना। मार्केट हमेशा जाता है तो ऐसे करके जाता है, यस और नो, यस और नो, मार्केट ऐसे ही जाता है। तो जब ऐसे जाता है हायर हाई हायर लो बना के, तो एक इस तरह से पोल जैसा दिखाई देगा आपको। ठीक है, पोल जैसा बनाया गया है ताकि आप लोगों को चीजें दिमाग में याद रहें, है ना। इमेजेस जो हैं हमें दिमाग में जल्दी, हमारे दिमाग में जल्दी वो बैठ जाता है। तो ये पोल एंड फ्लैग बनाया गया है। तो मार्केट ऐसे ऊपर गया मतलब हायर हाई हायर लो बना के गया होगा। तो जब मार्केट इतना ऊपर जाता है तो थोड़ा ठहरता है। क्यों ठहरता है? आप जरा सोच लीजिए कि अगर आपने सौ रुपए की चीज अगर आपने खरीदी है और वो हजार रुपए तक पहुंच गया, तो आपके अंदर क्या पेशेंस है? आप बैठे रहेंगे, आप प्रॉफिट बुक करेंगे दोस्तों। क्यों? क्योंकि आपको डर लगेगा कहीं मार्केट गिर ना जाए, जो प्रॉफिट मिला है वो कहीं चला ना जाए। तो उसमें क्या होगा, होगी प्रॉफिट बुकिंग होगी। तो जब प्रॉफिट बुकिंग होगी तो मार्केट थोड़ा नीचे आएगा, क्योंकि मेरे जैसे लोग लाखों लोग हैं, वो लोग भी सेल करेंगे, तो थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आएगी। अब जरा देखिए जो मार्केट जब गिरता है तो दोस्तों ये लोअर लो लोअर हाई बना के गिरता है ना। तो जरा देखिए ये क्या डिफरेंट है, लोअर लो लोअर हाई बनता हुआ जा रहा है। तो आपको क्या करना है यहां पर मार्केट में, क्योंकि देखिए यहां से मार्केट ऊपर आ चुका है। अब अगर आपने यहां कहीं बाई किया है तो यहां प्रॉफिट बुक कर लिया है, और जो अभी तक कोई एंट्री ले नहीं पाया है तो वो पोल एंड फ्लैग पे एंट्री लेना चाहता है। बट पोल एंड फ्लैग है क्या, जरा समझ लीजिए। अगर आपने यहाँ एंट्री नहीं लिया है तो अब एंट्री कब लेंगे? जब ये पुल बैक हो रहा है, लोअर लो लोअर हाई का पुल बैक बन रहा है, तो आपको एक स्विंग हाई दो स्विंग हाई मिला, आप आगे बढ़ाइए।
एक स्विंग लो, दो स्विंग लो मिला, आप आगे बढ़ाइए। तो अब आपका काम खत्म हो गया, आपने रेजिस्टेंस आइडेंटिफाई कर लिया, आपने सपोर्ट आइडेंटिफाई कर लिया, मतलब आपने सप्लाई जोन आइडेंटिफाई कर लिया, आपने डिमांड जोन आइडेंटिफाई कर लिया। तो जैसे ही मार्केट में अगर ये ब्रेकआउट हुआ ऊपर की तरफ, आप क्या देखेंगे, ये स्विंग हाई टूटना चाहिए। जैसे ही मार्केट में ये lower low, lower high, higher low बना के ब्रेकआउट हुआ, तो ट्रेंड लाइन टूटते ही बाई नहीं करना है दोस्तों। जैसे ही ये स्विंग हाई टूटेगा, ये आपको भूलना नहीं है दोस्तों, मार्केट अगर डाउन ट्रेंड में है तो जब तक स्विंग हाई नहीं टूटेगा तब तक आप बाई नहीं करेंगे। तो यहाँ पर ट्रेंड लाइन टूटा प्लस स्विंग स्विंग हाई टूटा, आप बाई कीजिए, मार्केट ऊपर जाएगा दोस्तों। पहला टारगेट हमारा यही होगा, पहला टारगेट हमारा यही होगा। तो जरा अब बताइए इस पोल एंड फ्लैग में, और ये जो मैं आप लोगों को समझाता हूँ higher high higher low same level, अब क्या डिफरेंस है? मार्केट में हमने यहाँ बाई किया था, यहाँ से यहाँ प्राइस आ गया, आ गया, लेकिन पोल एंड फ्लैग लोगों को समझने में आसानी होती है, ये हायर हाई हायर लो में कंफ्यूजन होता है। तो अब समझ गए मार्केट में जब भी इस तरह से प्राइस ऊपर जा रहा है, एक पुल बैक कर रहा है, तो आप तुरंत एक रेजिस्टेंस और एक सपोर्ट मार्क कीजिए, और जिस तरह भी ब्रेकआउट हो, अगर ऊपर ब्रेकआउट हो तो आप बाई कीजिए, अगर नीचे ब्रेकडाउन हो सेल कीजिए, मार्केट सीधे नीचे आएगा। ठीक है, हम अपॉर्चुनिस्ट हैं दोस्तों, हम कोई बायर एंड सेलर नहीं है। मार्केट अगर सेलिंग साइड का हमें दिखा रहा है, प्राइस जो कहेगा आप वही सुनिएगा। प्राइस बोल रहा है मैं नीचे जाऊंगा तो सेल मारिए, मार्केट नीचे आएगा, और अगर मार्केट ब्रेकआउट हो रहा है बाई कीजिए, मार्केट ऊपर जाएगा। क्लियर? ये पोल एंड फ्लैग है। आइए हम लोग चार्ट में देखते हैं पोल एंड फ्लैग कैसे बनता है। ये जरा आप लोग देख लो, पहले मैं ये दिखाता हूं। ये देख पा रहे हैं मार्केट ऊपर गया, यहां से लेके इतना ऊपर गया, ऊपर गया मतलब मार्केट अप ट्रेंड में था। अब इतने ऊपर जाने के बाद प्रॉफिट बुकिंग आ गई, हायर लो, अब higher high higher low, lower high lower low, lower high lower low. अभी इसके नीचे नहीं गया है मार्केट, ये पुल बैक हो रहा है, समझिएगा बात, पुल बैक हो रहा है। तो जैसे ही स्विंग हाई स्विंग हाई मिला, आप एक काम कीजिए ऐसे मार्क कर लीजिए। तो आपने रेजिस्टेंस मार्क कर लिया, आपने सपोर्ट मार्क कर लिया। अब जरा आप देखिए मार्केट में जैसे ही ये ट्रेंड लाइन टूटेगा, ट्रेंड लाइन टूटेगा, वेट कीजिए ये स्विंग हाई टूटे, ठीक है, क्योंकि market lower low lower high के फॉर्मेशन में आ रहा है। तो कभी भी यहाँ पे ट्रेंड लाइन है, इस तरह से ट्रेंड लाइन है, तो ट्रेंड लाइन टूटने पे मत बाई कीजिए, ये स्विंग हाई टूटने पे बाई कीजिए। अब ये स्विंग हाई अगर टूट गया तो फिर क्या करना है, आप बाई करना है, मार्केट ऊपर जाएगा तो मार्केट ऊपर निकल जाएगा। देखिए मार्केट ऊपर भागा, क्लियर है। अभी आइए चार्ट में मैं दिखा देता हूँ किसी को, ये जरा देख लीजिए, ये देख पा रहे हैं आप लोग, मार्केट ऊपर गया, higher high higher low higher high, मतलब यहां से लेके मार्केट ऊपर था, एक पोल जैसा एक ऐसा बन गया ना, क्लियर है। एक जरा देखिए इस तरह से है मार्केट ऊपर गया है। अब मार्केट इतने ऊपर जाने के बाद एक प्रॉफिट बुकिंग आ गई, higher high higher low, lower high lower low, lower high lower low, तो एक रेंज बन गया, एक चैनल बन गया। तो आपकी ड्यूटी है एक रेजिस्टेंस एक सपोर्ट मार्क कर लीजिए, क्योंकि अगर आपने सपोर्ट और रेजिस्टेंस ही नहीं मार्क किया तो आप बाई एंड सेल करेंगे कहां। हम टेक्निकल एनालिस्ट को, हम ट्रेडर को सबसे पहले यही करना है कि अपना कहां एंट्री हो वो पता लगाना है। तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस जब आपने आइडेंटिफाई कर लिया तो आपका काम खत्म, आप लगभग आपके लिए आसान हो गया ट्रेडिंग। अब जैसे ही ब्रेकआउट होगा, ये ब्रेकआउट हुआ, स्विंग हाई टूटा, बाई कीजिए। अब मार्केट देखिए ऊपर भागेगा रॉकेट की तरफ, भागा मार्केट ऊपर, तो ये हो गया पोल एंड फ्लैग पैटर्न। तो आपको पहले से ही आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि कब मार्केट में बाइंग आएगी। तो जरा देखिए दो चार चार्ट और देख लेते हैं, ये जरा देखिए ड्यूरिंग मार्केट आवर आप ऐसे ही देखेंगे चार्ट वगैरह आपको सब समझा देगा, ठीक है।
अब जरा देखिए यहाँ पर, ये मार्केट यहाँ से लेके ऊपर गया, यहाँ से लेके यहाँ ऊपर गया, हायर हाई बना, ऊपर गया। अब मार्केट में आप देख पा रहे हैं हायर लो, लोअर हाई। अब जब आप देख पा रहे हैं मार्केट इस तरह से रेंज में आ रहा है, एक स्विंग हाई, मैं इसको ठीक से मार्क कर देता हूँ, एक स्विंग हाई मिला, दो स्विंग हाई मिला, आप आगे बढ़ाइए लाइन को। अभी आप देख पा रहे हैं एक स्विंग लो, दो स्विंग लो मिला, आप आगे बढ़ाइए, तो मार्केट हायर हाई बना, हायर लो बना, देख रहे हैं लोअर हाई बना, हायर लो बना, ब्रेकआउट। तो जैसे ही ब्रेकआउट हुआ आप बाई कीजिए, तो मार्केट देखिए ऊपर गया, ठीक है। तो ये पोल एंड फ्लैग पैटर्न है, क्लियर। तो पोल एंड फ्लैग पैटर्न जब भी हो तो आपको समझना है पोल एंड फ्लैग का मतलब यही होता है, higher high and higher low, और कुछ नहीं होता है दोस्तों। और मैं आपको सिंपल समझा देता हूं कि मार्केट अगर अप ट्रेंड में है, मार्केट अगर अप ट्रेंड में है तो बाई ऑन डिप होता है, बाई ऑन डिप। तो अगर मार्केट में सोचिए यहां पर कोई लेवल था, यहां कोई लेवल था, मार्केट यहां से ऊपर निकला तो ये हायर हाई बन गया दोस्तों, हायर हाई बन गया। अभी अगर प्राइस नीचे आया, अगर नीचे आया तो ये हायर हाई हायर लो बना। और जब पहले ये रेजिस्टेंस जो था, जो ब्रेकआउट करके मार्केट ऊपर गया है, अब मार्केट यहाँ पे जब आएगा तो ये सपोर्ट का काम करेगा। तो सपोर्ट पर हमेशा ध्यान रखिएगा, buy on dip, up trend में होता है बाई ऑन डिप। तो जब ये अप ट्रेंड का फॉर्मेशन है, सपोर्ट है मतलब डिप है, यहाँ पर कोई भी बाइंग एक्टिविटी होती है, अगर मार्केट में यहाँ कंसोलिडेशन हुआ, ब्रेकआउट हुआ, आप बाई कीजिए, फर्स्ट टारगेट जो होगा आपका ये होगा दोस्तों, ठीक है। तो इस तरह से देखिए मार्केट अब दिख रहा है आपको। अब जैसे ही मार्केट यहाँ पहुंचेगा आपको वेट करना है, यहाँ कोई कंसोलिडेशन हो, ब्रेकआउट हो, आप बाई कीजिए, क्योंकि ये higher high higher low breakout हो गया है। अब यहाँ पे मेजर बायर आएंगे, फिर मार्केट ऊपर जाएगा, क्लियर। तो इसी को पोल एंड फ्लैग कहते हैं और कुछ नहीं है दोस्तों। अब आइए नेक्स्ट, अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं पोल एंड पेनेंट पैटर्न। तो पोल एंड पेनेंट पैटर्न कैसा होता है जरा आप लोग देख लो। इस तरह का पैटर्न होता है, आप लोग देख पा रहे हैं, एक बार दिखा देता हूं, इस तरह का पैटर्न होता है। अब ये पोल एंड पेनेंट जो है ये क्यों ऐसा बना है उसके पीछे रीजन मैं समझा देता हूं। आपको ये पता होना चाहिए पोल एंड फ्लैग बना क्यों है। तो जरा देखिए, मार्केट यहां से ऊपर गया है तो ऐसे ऊपर गया होगा दोस्तों, ऐसे ऊपर गया है। तो अगर ऐसे ऊपर गया है तो ये मार्केट क्या है, अप ट्रेंड है, क्लियर, मार्केट अप ट्रेंड है। तो इसे अगर आप नीचे और ऊपर लाइन मार्क कर दें तो एक ट्रेंड लाइन मार्क हो गया नीचे और ऊपर। तो मार्केट में क्या है, जब भी मार्केट नीचे आया यहाँ पे सपोर्ट के पास बाइंग हुई, ऊपर रेजिस्टेंस के पास गया सेलिंग, तो इस तरह से मार्केट ऊपर गया। तो जब मार्केट यहां से लेके इतना ऊपर गया तो लोग प्रॉफिट बुक करेंगे। अब अब प्रॉफिट बुकिंग हो रही है अच्छी खासी, ठीक है। मार्केट यहाँ आया, मार्केट ऊपर गया, तो ये क्या बना, higher high higher low, higher high higher low, ये बन गया मार्केट में लोअर हाई। अब फिर मार्केट ये क्या बन गया, हायर लो। तो अब जरा सोचिए कि मार्केट अगर हायर हाई हायर लो बना है तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हायर हाई बन जाए, तब तो हम समझेंगे अप ट्रेंड है। और अगर मार्केट लोअर लो बना है, लोअर हाई बना है, लोअर लो बन जाए, तब हम समझेंगे डाउन ट्रेंड है। लेकिन मार्केट अगर हायर हाई बने, हायर लो बने, लोअर हाई बन जाए, फिर मार्केट हायर लो, तो आप देख पा रहे हैं ना मार्केट हाई तोड़ पा रहे हैं ना लो तोड़ पा रहे हैं। तो आपकी ड्यूटी बनती है कि आप तुरंत दो स्विंग लो पकड़िए, आगे बढ़ाइए, दो स्विंग हाई पकड़िए, आगे बढ़ाइए। तो अब आपको दिखाई दे रहा है एक रेंज मिल गया, एक रेंज मिल गया, इसका मतलब मार्केट अब साइडवेज में है, मार्केट ना अप ट्रेंड में है ना मार्केट डाउन ट्रेंड में है, तो कहां पर है, साइडवेज में है, रेंज बाउंड में है। तो मार्केट देख रहे हैं हायर हाई बनाया, हायर लो, अब लोअर हाई बना दिया, तो चलिए लोअर हाई बना दिया, अच्छी बात है, लेकिन अभी हायर लो बना दिया, फिर मार्केट लोअर हाई, तो ये ना हाई तोड़ रहा है ना नीचे ना, ना लो तोड़ रहा है। तो आपको क्या करना है, स्विंग हाई मार्क किया आपने, स्विंग लो मार्क किया, आपको एक लेवल मिल गया। अब वेट कीजिए, जैसे ही ये लेवल ब्रेकआउट होगा ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, आपको बाई करना है। बुक में आपको ज्यादातर लिखा होगा कि अगर मार्केट अप ट्रेंड है तो ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होगा बाई कीजिए, अगर नीचे की तरफ ब्रेकडाउन होगा तो मैं सेल क्यों ना करूं, मैं सेल भी करूंगा, ठीक है। लेकिन चूंकि मैं ट्रेंड अप ट्रेंड है और मैं अगेंस्ट the trend trade ले रहा हूं, तो मैं थोड़ा क्वांटिटी लेस कर दूंगा, बट मैं ट्रेड जरूर लूंगा। मैं दोस्तों ट्रेडर हूं, अपॉर्चुनिस्ट हूं, मैं कोई बायर और सेलर नहीं हूं। मैं क्यों बाई करूंगा इसके ऊपर? जब ब्रेकआउट होगा तभी बाई करूंगा, ब्रेकडाउन होगा तो मैं क्या छोड़ दूंगा? ब्रेकडाउन होने के बाद हो सकता है मार्केट नीचे आ जाए, है ना। तो आपको ट्रेड तुरंत लेना है। हाँ, अभी काम कीजिएगा, क्वांटिटी लेस कर लीजिएगा। तो जरा देखिए, ये आपको मिल गया इस तरह से पैटर्न, ये देख रहे हैं एक रेंज बाउंड पैटर्न हो गया, रेंज बाउंड पैटर्न हो गया। और उसके पहले अगर मार्केट नीचे से आया है तो अभी आप देख पा रहे हैं एक पोल एंड पेनेंट पैटर्न हो गया, दिख रहा है। तो पेनेंट बेसिकली क्या होता है, जो आप लोग देखे होंगे कि एक तो फ्लैग ऐसा होता है, ऐसा होता है जो हमारा ट्राई कलर तिरंगा झंडा है देखिएगा, या कोई भी झंडा किसी नेशन का, इस तरह से देखिएगा एक रेक्टेंगुलर बॉक्स में होता है। और जब भी किसी रिलीजियस अगर आप फ्लैग देखेंगे तो थोड़ा ट्रायंगुलर शेप में होता है, जिसे हम हिंदी में पताका कहते हैं, है ना। तो अल्टीमेटली ये दोनों ही क्या हो रहा है, मार्केट अप ट्रेंड में है, यहां से लेके यहां तक गया अप ट्रेंड, यहां से लेके यहां तक गया अप ट्रेंड, यहां पर मार्केट में एक पुल बैक आ रहा है, है ना, एक पुल बैक मार्केट नीचे, यहां पर मार्केट एक साइडवेज में कंसोलिडेट कर रहा है, क्लियर, कंसोलिडेट कर रहा है। यहां पुल बैक है, इसे हम लोग दोस्तों पुल बैक कहते हैं, higher high higher low pull back है। और अगर मार्केट ऐसे करके यहीं घूम रहा है तो ये क्या हो गया, कंसोलिडेशन, ठीक है। तो दोनों में ही अभी मार्केट अप ट्रेंड में ही है, मार्केट अप ट्रेंड में है, मार्केट कंसोलिडेशन में है, ब्रेकआउट करेगा, मार्केट अप ट्रेंड में है, मार्केट पुल बैक कर रहा है, अब मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है। तो दोनों ही केसेस में मार्केट अप ट्रेंड में है। तो ये हो गया पेनेंट पैटर्न। अभी आते हैं दोस्तों नेक्स्ट, अब जरा देखिए डबल टॉप पैटर्न। आप सब लोगों ने पढ़ा है डबल टॉप पैटर्न, कब हमें ट्रेड लेना चाहिए, जरा सोचिए। मार्केट में प्राइस इस तरह से ऊपर गया दोस्तों यहाँ पे, और यहाँ से मार्केट नीचे आया, यहाँ से मार्केट नीचे आया, तो एक हमें ये हाई मिल गया दोस्तों। तो ये क्या बनाया है, हायर हाई हायर लो बना है, क्लियर। तो हायर हाई बना, हायर लो बना। अभी हम एक्सपेक्ट क्या करते हैं कि मार्केट अब इसको ब्रेकआउट कर दे, इसे ब्रेकआउट कर दे, तब तो हम समझेंगे कि मार्केट अप ट्रेंड में है, मतलब ऐसा ऐसा हो जाए तब हम समझेंगे अप ट्रेंड बन गया। लेकिन अगर अप ट्रेंड में है तो ध्यान दीजिएगा, अगर यहाँ कोई सपोर्ट है दोस्तों, यहाँ कोई सपोर्ट है तो मार्केट यहाँ से वापस बाइंग आएगी, मार्केट ऊपर गया, मार्केट ऊपर गया, मार्केट यहाँ आ गया। तो अब जरा देखिए, मैं आप सब लोगों से कहता हूं कि जब तक स्विंग लो ना टूटे तब तक हम सेल नहीं करते। और अभी ये मार्केट ऊपर रेजिस्टेंस के पास है, रेजिस्टेंस जब तक नहीं टूटेगा अभी मैं बाई नहीं करूंगा। क्यों? क्योंकि रेजिस्टेंस के पास दोस्तों सेलिंग होती है, सपोर्ट के पास बाइंग होती है। रेजिस्टेंस के पास सेलिंग, सपोर्ट के पास बाइंग, भूलिएगा मत, सपोर्ट के पास बाइंग, रेजिस्टेंस के पास सेलिंग। तो अगर मार्केट जाते ही यहां कोई सेलिंग पैटर्न बन जाए, जाते ही यहां कोई सेलिंग पैटर्न बन जाए, तो आप तुरंत सेल कीजिए, मार्केट नीचे आएगा। तो लोग क्या कहते हैं, मार्केट में डबल टॉप बन गया, ठीक है। तो कई बार लोगों को क्या लगता है कि जब ये टूटेगा तब हम सेल करेंगे। तो डबल टॉप ये इसके नीचे ये टूटेगा, ये स्विंग लो टूटेगा तो हम सेल करेंगे। यहाँ से लेके यहाँ का क्या, ये ट्रेड क्यों मैं मिस करूं? अभी जरा सोचिए, मार्केट में दोनों ट्रेड में बताता हूं। मार्केट अगर यहां तक पहुंच गया है, सॉरी मार्केट अगर वापस यहां तक पहुंच गया है सेम रेजिस्टेंस के पास, यहां कोई भी सेलिंग पैटर्न बना, देखिए higher high higher low lower high बना, अब इसके नीचे जैसे ही टूटेगा आप सेल कीजिए, मार्केट यहां आएगा। तो आप तो एक तो ये ट्रेड कैप्चर कर पाए। दूसरा, अगर मार्केट यहाँ आ गया, इस जगह तक मार्केट आ गया, तो आप लोगों को तो मैंने पहले ही बताया है दोस्तों कि मार्केट अगर अप ट्रेंड में है, हायर हाई हायर लो है, हायर हाई हायर लो है, हायर हाई अभी सेम हाई है, तो ये स्विंग लो जब टूटता है तो सेलिंग आती है कि नहीं आती दोस्तों? ये स्विंग लो टूटेगा सेलिंग आएगी। तो सोचिए मार्केट इस स्विंग लो के पास आ गया है, यहाँ कोई भी कंसोलिडेशन हो जाए, चाहे थोड़ा पुल बैक होकर मार्केट ब्रेकडाउन दे, तुरंत सेल कीजिए, अब मार्केट नीचे आएगा। तो डबल टॉप पैटर्न जो होता है इसे भी रिवर्सल पैटर्न कहते हैं। और ये बनता है दोस्तों कहां पर, अप ट्रेंड में। देखिए हायर हाई हायर लो ऐसे बनेगा, मार्केट ऊपर तक गया, एवरी टाइम देखिए market higher high higher low बना के गया। अब यहां जरा देखिए market higher high higher low बनाया, बिल्कुल ठीक है। इस बार प्राइस ऊपर गया, अब इसके ऊपर नहीं जा पा रहा है, तो जब इसके ऊपर नहीं जा पा रहा है, प्राइस यहां से नीचे आ रहा है, तो आपको अलर्ट हो जाना चाहिए। यहां सेल कीजिए, यहां तक का पहला टारगेट। और अगर मार्केट यहां आ गया, स्विंग लो के पास आ गया, तो अलर्ट होइए। अब अगर ये स्विंग लो टूटा तो मार्केट नीचे जाएगा। इसी पैटर्न को हम कहते हैं डबल टॉप पैटर्न, कोई कहता है एम पैटर्न, दोनों ही सेम है। ठीक है, क्लियर है? अब आप लोग कभी भूलेंगे नहीं। चलिए गुड। अभी थर्ड हम लोग आते, नेक्स्ट आते हैं डबल बॉटम। अब जरा देखिए डबल बॉटम। अब डबल बॉटम क्या है, ये बनता है बॉटम पे, देख पा रहे हैं। अभी आइए हम लोग दिखाते हैं ये मार्केट कब बनेगा। मार्केट जब डाउन ट्रेंड में रहता है, market lower low lower high lower low lower high lower low lower high ऐसे करके जाता है दोस्तों मार्केट नीचे। ठीक है, तो यहाँ आप देख पा रहे हैं मार्केट एवरी टाइम मार्केट सौ रुपया नीचे आ रहा है, बीस रुपया ऊपर, सौ रुपया नीचे, बीस रुपया ऊपर, मतलब सेलिंग का प्रेशर ज्यादा है, बाइंग का प्रेशर कम। लेकिन अब ये सौ रुपया नीचे आया, अब मार्केट देखिए बीस रुपया ऊपर गया, यहाँ तक तो बिल्कुल ठीक है। लेकिन अब मार्केट क्या सौ रुपया नीचे गया? नहीं, यहीं पे रुक गया, पिछले वाले ही स्विंग लो के पास रुका हुआ है। अब यहाँ से प्राइस अगर ऊपर की तरफ जा रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है, ये स्विंग हाई टूटेगा तो अब मैं बाई करूंगा कि नहीं करूंगा? बाई करूंगा। तो ये जरा देखिए, इसी को आप लोगों ने पढ़ा होगा डब्लू पैटर्न या डबल बॉटम पढ़ा होगा। तो जैसे ही ये स्विंग लो टूटा, स्विंग सॉरी स्विंग हाई टूटा, आप बाई कीजिए, अब मार्केट हो जाएगा रिवर्स। इसे कहते हैं डबल बॉटम पैटर्न। आइए हम लोग चार्ट में एक बार देख लेते हैं डबल बॉटम पैटर्न। ये जरा देख लीजिए, ये डबल बॉटम पैटर्न है। अभी आप देख पा रहे हैं एवरी एवरी टाइम आप देख रहे हैं जब भी मार्केट ने बॉटम बनाया है उसके बाद मार्केट ऊपर, जरा देखिए ये आप देख पा रहे हैं मार्केट यहां से नीचे आया, जरा देखिए गौर से देखिए, lower low lower high lower low lower high lower low lower high lower low lower high lower low lower high. अब जरा देखिए यहां एवरी टाइम मार्केट लो को तोड़ता हुआ आ रहा था। अब ये जो लास्ट लो है, इस बार क्या मार्केट उस लास्ट लो को तोड़ पाया? नहीं तोड़ पाया। फर्स्ट लो ये था, सेकंड लो ये है। तो अब यहां से अगर प्राइस ऊपर जाए तो आप पहला प्रॉफिट तो कैसे बुक कर सकते हैं, यहां बाई करके यहां पे आप बुक कर सकते हैं। और अगर आपको ये ट्रेड लेना नहीं आता तो वेट कीजिए कि मार्केट यहाँ आया है, यहाँ आया है, अब ये स्विंग हाई टूट जाए, क्योंकि डाउन ट्रेंड था। अब ये स्विंग हाई अगर टूटता है, ब्रेकआउट होता है, बाई कीजिए, मार्केट ऊपर जाएगा। ये है डबल बॉटम पैटर्न। सभी को क्लियर है?
आइए चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं हम लोग सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न। अब सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न क्या है? आप सब लोगों ने मैथमेटिक्स में स्कूल में पढ़ा होगा ट्रायंगल। अब ट्रायंगल में कुछ सिमेट्रिकल होता है, डिसेंडिंग, असेंडिंग, अभी मैं सब समझाता हूँ। सिमेट्रिकल ट्रायंगल में क्या होगा दोस्तों, एक मार्केट में ऊपर से लाइन आ रही है, एक मार्केट में नीचे से लाइन आ रही है। तो देख पा रहे हैं दो लाइन कन्वर्ज हो रही है, एक तरफ जाके यहाँ इंटरसेक्ट हो रही है, मतलब एक जगह से प्राइस नीचे से ऊपर जा रहा है और यहाँ से प्राइस ऊपर से नीचे आ रहा है। तो जब कभी भी अगर आपने नोटिस किया कि मार्केट ऊपर गया, मार्केट नीचे आया, मार्केट लोअर हाई बनाया, मार्केट यहाँ आया, इसका मतलब क्या हो रहा है? मार्केट एक रेंज बाउंड है, एक रेंज में फंसा हुआ है। क्यों, मैं वो समझाता हूँ। मार्केट दोस्तों अगर ऊपर गया है, हायर हाई बनाया, हायर लो बनाया, हायर हाई बनाया, तो हम इसे क्या कह सकते हैं? रेंज बाउंड नहीं कह सकते, ये अप ट्रेंड है। और अगर मार्केट लोअर लो बना, लोअर हाई बना, मार्केट नीचे आ गया, इसे क्या हम कह सकते हैं रेंज बाउंड? नहीं कह सकते, क्योंकि मार्केट ये डाउन ट्रेंड में है, स्विंग लो टूट गया, यहाँ स्विंग हाई टूट गया, तो ये कंटिन्यू हो गया कि अप ट्रेंड है, ये ये कंफर्म हो गया कि डाउन ट्रेंड है। लेकिन जरा यहाँ समझिए, मार्केट ने बनाया हायर हाई, ठीक है, अब बनाया मार्केट ने हायर लो, तो यहाँ तक तो बिल्कुल ठीक है, हायर हाई हायर लो। अब हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये ब्रेकआउट टूट जाए, सॉरी ये लेवल टूट जाए तो हम बाई करेंगे, लेकिन मार्केट यहाँ तक गया, अब यहीं से घूमने लगा, तो ये क्या बन गया, higher high higher low lower high. तो जब लोअर हाई बन गया तो हम वेट करेंगे ये लो टूट जाए, तब लो टूट जाएगा तो कैसा बनेगा, lower low lower high break down, तब हम सेल करेंगे। लेकिन मार्केट अगर, सॉरी मार्केट अगर ऐसा बन गया हायर हाई हायर लो, अभी यहाँ लोअर हाई बना, मार्केट ऐसा आ गया, तो हम सोच रहे हैं नीचे ये टूट जाए, लेकिन मार्केट यहाँ तक आया फिर घूम गया ऊपर, तो ना लो टूट रहा है ना हाई टूट रहा है। तो आपकी ड्यूटी बनती है पहले सपोर्ट मार्क कीजिए, दो स्विंग लो मिला आप सपोर्ट को आगे बढ़ाइए, दो स्विंग हाई मिला आप रेजिस्टेंस को आप आगे बढ़ाइए। तो आपने अपना काम कंप्लीट कर लिया, आपने रेजिस्टेंस मार्क कर लिया, आपने रेजिस्टेंस मार्क कर लिया, इसका मतलब सप्लाई जोन मार्क कर लिया आपने, और नीचे जो है डिमांड जोन यानी कि सपोर्ट। तो जब आपने सपोर्ट मार्क कर लिया यानी कि डिमांड जोन मार्क कर लिया, तो डिमांड जोन पर कौन बैठा होता है, बायर्स बैठे होते हैं। तो बायर का नेचर है बाई करना, रेजिस्टेंस पे कौन बैठा है, तो सप्लायर, सप्लायर का मतलब सेलर्स। अब सेलर सेल करेगा, तो जब तक मार्केट ये रेंज नहीं तोड़ेगा दोस्तों, अब ये रेंज तोड़ता है, जैसे ही रेंज तोड़ेगा और ये स्विंग हाई टूटा, आप बाई कीजिए, मार्केट ऊपर जाएगा दोस्तों। और अगर ये नीचे टूटा आप सेल कीजिए, मार्केट नीचे जाएगा। क्लियर? तो ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न है। तो कभी भी अगर आप देख पा रहे हैं कि मार्केट लगातार बहुत ऊपर गया है, इस तरह से बहुत ऊपर गया है, तो जनरली इतना ऊपर जाने के बाद मार्केट में थोड़ी ठहराव आती है, मार्केट थोड़ा ठहरेगा। तो जब मार्केट ठहरेगा तो क्या करेगा, या तो पुल बैक करेगा ऐसे, या तो मार्केट कंसोलिडेट करेगा। इसके अलावा और क्या कर सकता है, कंसोलिडेट करेगा तो ऐसे ही करेगा ना कंसोलिडेट, है ना। तो अगर इस तरह से किया तो ये आपको देखिए थोड़ा सा पोल एंड पेनेंट ऐसा दिख रहा है, लेकिन अगर मैं इस पोल को हटा दूं तो ये क्या है, अल्टीमेटली सिमेट्रिकल ट्रायंगल है, है ना, सिमेट्रिकल ट्रायंगल है। बस नाम बहुत सारे दिए हुए हैं, नाम अलग अलग है, आपको price action समझना है दोस्तों। ये प्राइस बता दे रहा है कि मार्केट रेंज में है, रेंज बाउंड है, साइडवेज मार्केट है, कंसोलिडेशन हो रहा है, ठीक है। तो इसमें आपको पार्टिसिपेट नहीं करना है, जब ब्रेकआउट हो चाहे ब्रेकडाउन तब पार्टिसिपेट करना है, ट्रेड लेना है। क्लियर? तो ये हमारा हो गया सिमेट्रिकल ट्रायंगल। आइए अब हम समझते हैं डिसेंडिंग ट्रायंगल। ये जरा देखिए डिसेंडिंग ट्रायंगल, ये जरा देखिए डिसेंडिंग ट्रायंगल, तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मार्केट ऊपर से प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है, यहाँ से प्राइस एक फ्लैट है, ठीक है, फ्लैट। तो जरा पहले मैं आपको चार्ट में समझाता हूँ। ये जरा देखिए, आप लोगों ने स्कूल में डिसेंडिंग नंबर पढ़ा है। डिसेंडिंग नंबर मतलब जो नंबर गिरता हुआ जाता है, गिरता हुआ आता है, 100, 99, 98, हाँ 97, ये डिसेंडिंग नंबर है। तो जब मार्केट में आप देख पा रहे हैं कि मार्केट में एक प्राइस नीचे की तरफ सपोर्ट सेम है, सेम प्राइस है, और ऊपर से प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है, क्या मतलब हो गया बताता हूं। मार्केट अगर यहां से ऊपर गया है, यहां से मार्केट सौ रुपए से मार्केट ऊपर गया है, हजार रुपए तक गया है, ठीक है, तो ये हो गया up trend, market higher high बना। अब वहां से मार्केट नीचे आया, कहां आया, सौ रुपए तक आया, सौ रुपए के नीचे नहीं गया। चलिए अब प्राइस ऊपर गया, अब ये प्राइस जो है यहां से नौ सौ रुपए तक गया, ठीक है, फिर मार्केट नीचे आया और सौ रुपए भी सपोर्ट ले रहा है, मतलब नीचे स्ट्रांग बायर्स हैं, बायर्स डिफेंड कर रहे हैं, नीचे जाने नहीं दे रहे हैं, वो रोक रहे हैं मार्केट को। लेकिन जरा आप देखिए सेलर स्ट्रांग है, सेलर जो है बार बार प्राइस को नीचे ला रहे हैं, हजार रुपए से नौ सौ रुपए आया, अब मार्केट ऊपर आया आठ सौ रुपए पे आया, डिसेंडिंग ट्रायंगल बन रहा है। अब जरा देखिए, तो आपको एक स्विंग हाई, दो स्विंग हाई मिला, आप आगे बढ़ाइए। कभी भी अगर इस तरह से देखेंगे कि मार्केट ऊपर गया है, मार्केट नीचे आया, मार्केट ऊपर गया, मार्केट नीचे आ रहा है, तो आपको एक स्विंग हाई मिल गया दोस्तों, दो स्विंग हाई मिल गया, एक स्विंग लो, दो स्विंग लो मिल गया। आपकी ड्यूटी अगेन सपोर्ट मार्क करने की है, अगेन रेजिस्टेंस मार्क करने की है। अब इस बीच में मुझे कोई ट्रेड नहीं करना है, जब तक मार्केट इस रेंज में है आप चुपचाप बैठे रहिए। अब मार्केट ये ब्रेकआउट अगर करता है ऊपर की तरफ, ब्रेकआउट करेगा तो जहां से ट्रेंड लाइन ड्रॉ होता है जनरली मार्केट वहां ऊपर चला जाएगा, और अगर ब्रेकडाउन हुआ तो सेल कीजिए, मार्केट नीचे आ जाएगा। क्लियर? क्लियर है? क्यों ऊपर चला जाएगा वो मैं समझा देता हूं। ये आप लोगों को पता होना चाहिए कि जो भी सेलर यहां सेल कर रहे हैं दोस्तों, जो भी सेलर यहां सेल कर रहे हैं, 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 सबके स्टॉप लॉस यहां लगे होंगे दोस्तों। तो जब सारे सेलर्स के स्टॉप लॉस यहां लगे हैं तो जब मार्केट ऊपर जाएगा सबका स्टॉप लॉस कटेगा कि नहीं? तो सेलर्स का, सेलर्स का जब स्टॉप लॉस कटता है तो सेलर क्या बनते हैं? बायर, है ना, बायर बन जाएंगे। तो जब बाइंग होगी तो वापस क्या होगा, बाइंग मोमेंटम बढ़ेगा मार्केट में। अब ये जो सेलर है, ये जो सेलर है, ये जो सेलर है, ये जो सेलर है, वो पैनिक में आएंगे, वो डर जाएंगे, ये सेलर्स डर जाएंगे, उनको लगेगा भाई जो प्रॉफिट है बुक करो, अदरवाइज ये मार्केट ऊपर आ रहा है, सारा प्रॉफिट चला जाएगा। तो ये सारे सेलर क्या करेंगे, बाई कर करके भागेंगे, मतलब अपने पोजीशन से बाहर जाएंगे, तो ये फटाफट मार्केट ऊपर भागेगा। क्लियर? तो ये ऊपर टूटे तो हम बाई करेंगे, नीचे टूटे तो सेल करेंगे। क्लियर? चलिए नेक्स्ट अभी हम लोग देख लेते हैं। ये हो गया डिसेंडिंग ट्रायंगल। अभी हम लोग चार्ट देख लेते हैं एक बार, जरा देखिए, ये देख पा रहे हैं चार्ट। तो मार्केट अगर आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि मार्केट ऊपर गया था, हायर हाई बना, हायर लो, हायर हाई बना, हायर लो, यहां तक तो बिल्कुल ठीक है। अब ये लोअर हाई बन गया, ये लोअर हाई बन गया, और ये देख रहे हैं सेम लो, फिर ये देख रहे हैं लोअर हाई, मार्केट ऊपर से प्राइस लो बनाता हुआ आ रहा है, लेकिन लो ये सेम है, ये हाई लो बनाता हुआ आ रहा है, मतलब एवरी टाइम मार्केट नीचे आ रहा है, लेकिन ये लो सेम है। अब जैसे ही ये लो टूटता है, आप सेल कीजिए, ये स्टॉप लॉस लगाइए, मार्केट नीचे आएगा। ठीक है, क्लियर? चलिए अभी हम लोग देख लेते हैं लास्ट जो है वो हमारा है एसेंडिंग ट्रायंगल। अब एसेंडिंग ट्रायंगल का क्या होता है जरा देख लीजिए इस तरह से। एसेंडिंग ट्रायंगल मतलब पहले तो समझ लीजिए असेंडिंग नंबर क्या होता है, वन टू थ्री फोर, मतलब जो प्राइस ऊपर की तरफ बढ़ रहा है उसे असेंडिंग नंबर कहते हैं। तो असेंडिंग ट्रायंगल हमेशा बनेगा दोस्तों ऐसे, अगर ऐसे है और आप देख पा रहे हैं प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ जा पा रहा है, मतलब मार्केट ऊपर गया, मार्केट नीचे आया, मार्केट यहाँ गया, सेम हाई हायर लो बनाया, सेम हाई हायर लो बनाया, सेम हाई हायर लो। इसका मतलब ये रेजिस्टेंस पे सेलर स्ट्रांगली बैठे हुए हैं, वो अपने प्राइस को डिफेंड कर रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे ये बायर्स प्राइस को ऊपर लेके जा रहे हैं। अब ये जब बनेगा तो ये ब्रेकआउट ऊपर जैसी होगा, आप बाई कीजिए, ब्रेकडाउन नीचे हो तो सेल कीजिए, ठीक है। सेल करेंगे मार्केट जनरली यहां तक आ जाता है, ठीक है। और ब्रेकआउट हो बाई कीजिए, मार्केट जहां तक जाए हायर हाई हायर लो बना के आप बने रहिए। अब अगेन ये कहां बनेगा, कहीं पर भी जरा देखिए, मार्केट अगर ऊपर की तरफ गया है इस तरह से, यहाँ इतना ऊपर गया है, अब आप देख पा रहे हैं मार्केट इस तरह आया, मार्केट यहाँ गया, मार्केट इस तरह आया, मार्केट यहाँ गया, मार्केट इस तरह आया, यहाँ गया। आप देख पा रहे हैं इस लेवल के पास प्राइस आगे ऊपर निकल नहीं पा रहा है, है ना, लेकिन यहाँ नीचे से देख पा रहे हैं प्राइस धीरे धीरे करके ऊपर की तरफ जा रहा है, धीरे धीरे प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है। तो आप बैठे रहिए अलर्ट, अगर ये ब्रेकआउट ऊपर की तरफ हुआ आप बाई कीजिए, और अगर ये ब्रेकडाउन होता है दोस्तों, जैसे ही ये ट्रेंड लाइन टूटेगा, स्विंग लो टूटेगा, आप सेल कीजिए। जहां से ट्रेंड लाइन ड्रॉ हुआ है जनरली मार्केट वहां तक आ जाएगा, हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको सारे जो कॉन्सेप्ट है, सारे chart pattern है आपको क्लियर हो गए होंगे, और रीजन क्या है price action के अकॉर्डिंगली आपको वो समझ में आ गया होगा। दोस्तों देखिए, मैंने आपको वीडियो स्टार्ट होने के पहले ही कहा था कि जो चीजें मैं आज बताने वाला हूं वो आपको किसी वीडियो में नहीं मिले, मिला होगा, कहीं बुक में आपने नहीं पढ़ा होगा। एज पर price action मैंने आपको लॉजिक समझाया, साइकोलॉजी समझाया, तो रीजन क्या था मैं अब आपको बताता हूं। आप जरा अपने आप एक चिंतन मनन कीजिए, विचार कीजिए कि जितने भी बुक आपने पढ़े थे आपको इतने लॉजिक के साथ क्यों नहीं लिखा गया या लॉजिक के साथ क्यों नहीं बताया गया। अगर जितने भी वीडियोज अगर आपने देखे हैं आपको एज पर price action क्यों नहीं समझाया गया कि कहाँ सेल करना है, कहाँ बाई करना है, क्यों बाई करना है, क्यों नहीं समझाया गया। जरा अपने आप सोचिएगा क्यों नहीं लिखा गया, चिंता कीजिएगा, सोचिएगा। अगर आपको लगता है कि हमें वही दिखाया गया जो वो चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फॉरवर्ड कीजिए, क्योंकि मैं मार्केट को डिसरप्ट करना चाहता हूं दोस्तों। मैं price action को लेके ऐसा करना चाहता हूं कि ये मार्केट दोस्तों किसी एक का नहीं है, चंद लोगों का मार्केट नहीं, ये मार्केट सबका है। ये मार्केट एक बिजनेसमैन का भी है, एक हाउसवाइफ का भी है, एक स्टूडेंट का भी है, एक सर्विसमैन का भी है, सबका मार्केट है। ये किसी कुछ लोगों, चंद लोगों का मार्केट नहीं है। तो अभी अगर आपको price action पसंद आया होगा, price action के अकॉर्डिंगली ये चार्ट रीडिंग समझ में आई होगी, ये अगर आपका chart pattern समझ में आया होगा, तो प्लीज ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आप अपने फ्रेंड्स, फैमिली, रिलेटिव्स जिनके पास हो आप फॉरवर्ड कीजिए इस वीडियो को। और अगर आप सोशल मीडिया पे हैं तो फेसबुक पे, ट्विटर पे, लिंक्डइन पे, जहां पर भी, इंस्टाग्राम पे आप शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए, ताकि मार्केट में जो लो-, लोग लॉस कर रहे हैं वो लॉस बंद हो, उनको राइट एंट्री मालूम पड़े। सिर्फ रोटा, अ, अ, एक रटने वाले तोता की तरह नहीं होना चाहिए कि यहाँ पर Head and shoulder pattern बना उसके बाद सेल करना है। क्यों सेल करना है? सेल करने के बाद मार्केट अगर ऊपर गया तो फिर हम क्या करेंगे?
वो रीजन पता होना चाहिए, price action पता होना चाहिए, ताकि आपके अंदर कॉन्फिडेंस रहे और कन्विक्शन के साथ आप ट्रेड में बने रहें जब तक आपका टारगेट अचीव ना हो। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। और एक बात और मैं आप सब लोगों से कह रहा हूं, अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में नहीं हैं तो इस वीडियो के नीचे मेरा टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डला हुआ है, आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि मैं Monday, Wednesday and Friday evening में रात को नौ से लेकर दस, साढ़े दस के बीच में मैं बैंक निफ्टी का इंडेक्स एनालिसिस करता हूं, जहां पर across the nation all over India से ट्रेडर्स आते हैं और जुड़ते हैं और अपने क्वेश्चंस रखते हैं, हम उस पर डिस्कस, डिस्कस करते हैं, तो बहुत कुछ सीखने को मिलता है। आप वहां ज्वाइन कीजिए, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसे आप जरूर ज्वाइन करें। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को मैं यहीं पर वाइंड अप करता हूं। प्लीज अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और हाँ, चैनल में अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को मैं यहीं पर वाइंड अप करता हूं। मिलता हूं फिर अगले किसी वीडियो में अगले किसी टॉपिक के साथ दोस्तों। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।